नमस्कार, VKBNews की सबसे खास, सबसे सटीक और महत्वपूर्ण पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। टीपू सुल्तान के नाम पर मुंबई में एक खेल परिसर बनाए जाने पर छिड़े विवाद को लेकर संजय राउत ने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का जिक्र करते हुए भाजपा पर पलटवार किया है। उधर नितेश राणे को सुप्रीम कोर्ट ने 10 दिन की अंतरिम जमानत दे दी है, लेकिन उन्हें नियमित जमानत के लिए निचली अदालत में पेश होने का निर्देश दिया गया है। इसी बीच हाल ही में कांग्रेस पार्टी में शामिल हुई भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री की क्वीन रानी चटर्जी ने कहा है कि नेता बनने के बाद मेरे व्यवहार में कोई बदलाव नहीं आने वाला है, मैं गीता से सीता तो नहीं बन जाऊंगी। इसके अलावा ध्वजारोहण कार्यक्रम के दौरान मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे की पत्नी रश्मि ठाकरे और बेटे आदित्य ठाकरे पर आचार संहिता भंग करने का आरोप लगाया गया है। तो बीड़ जिले के एक हैरान कर देने वाली घटना सामने आई है, जहां विधायक महोदय को एक आंदोलनकारी महिला को नीचे उतारने के लिए खुद पेड़ पर सीढ़ी लगाकर चढ़ गए। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
टीपू सुल्तान के नाम पर मुंबई में एक खेल परिसर बनाए जाने पर छिड़े विवाद को लेकर संजय राउत ने भाजपा पर पलटवार किया है। उन्होंने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का जिक्र करते हुए कहा कि उनकी ओर से भी टीपू सुल्तान की तारीफ की गई थी। उनका कहना था कि टीपू सुल्तान ऐतिहासिक योद्धा थे, स्वतंत्र सेनानी थे। क्या भाजपा राष्ट्रपति से उनका इस्तीफा मांगेगी? भाजपा को इस पर अपना रुख स्पष्ट करना चाहिए। टीपू सुल्तान के मुद्दे पर वह ड्रामा कर रही है। दरअसल महाराष्ट्र कांग्रेस नेता और मंत्री असलम शेख ने मुंबई की मुस्लिम बहुल मालवानी कॉलोनी में बने पार्क का नाम टीपू सुल्तान पर रखे जाने की पहल की है। इसी को लेकर भाजपा आपत्ति जता रही है। संजय राउत ने उद्धव सरकार के मंत्री का बचाव करते हुए कहा कि यदि वे कहते हैं कि टीपू पर किसी प्रतिष्ठान का नाम रखा जा सकता है तो फिर वे ऐसा कर सकते हैं। राज्य सरकार फैसले लेने में सक्षम है। नया इतिहास लिखने का प्रयास न करे। आप दिल्ली में लगातार इतिहास को बदलने का प्रयास कर सकते हैं, लेकिन उसमें सफल नहीं होंगे। यही नहीं, उन्होंने भाजपा के इतिहास ज्ञान पर भी सवाल उठाया। संजय राउत ने कहा कि भाजपा को लगता है कि उन्हें ही इतिहास के बारे में जानकारी है। हर कोई नया इतिहास लिखने के लिए बैठ गया है। ये इतिहासकार यहाँ इतिहास को बदलने के लिए है। हम टीपू सुल्तान के बारे में जानते हैं, हमें भाजपा से कुछ भी सीखने की जरूरत नहीं है। महाराष्ट्र के भाजपा विधायक व केंद्रीय मंत्री नारायण राणे के बेटे नितेश राणे को सुप्रीम कोर्ट ने 10 दिन की अंतरिम जमानत दे दी है।
उन्हें नियमित जमानत के लिए निचली अदालत में पेश होने का निर्देश दिया गया है। नितेश राणे को महाराष्ट्र के सिंधुदुर्ग जिले में पिछले माह दर्ज हत्या के प्रयास के मामले में दर्ज एफआईआर में आरोपी बनाया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र पुलिस को राणे को 10 दिनों तक गिरफ्तार नहीं करने का आदेश दिया है। नितेश राणे पर सिंधुदुर्ग जिला सहकारी बैंक के चुनाव प्रचार के दौरान शिवसेना के कार्यकर्ता संतोष परब के ऊपर कथित तौर पर जानलेवा हमला करने का आरोप है। इस मामले में सिंधुदुर्ग जिले में कणकवली पुलिस द्वारा आईपीसी की धारा 307 के तहत नितेश राणे के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया था। महाराष्ट्र पुलिस ने प्रकरण में पर्याप्त सबूत होने का दावा किया है। दूसरी तरफ याचिकाकर्ता का कहना है कि राजनीतिक कारणों से निशाना बनाया जा रहा है, लेकिन जब नितेश राणे ने सिंधुदुर्ग की कोर्ट में अग्रिम जमानत याचिका दायर की थी, तब वहां भी अदालत ने इसे खारिज कर दिया था। उसके बाद गिरफ्तारी से बचने के लिए उन्होंने बॉम्बे हाई कोर्ट का रुख किया था, जिसके बाद उन्हें उच्च न्यायालय से भी निराशा हाथ लगी थी और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया था। उत्तर प्रदेश के चुनावी माहौल के बीच भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री की क्वीन रानी चैटर्जी हाल ही में कांग्रेस पार्टी में शामिल हुई है। इसकी जानकारी खुद रानी ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट के जरिए सभी को दी। रानी चैटर्जी से जब चुनाव लड़ने को लेकर पूछा गया तो उन्होंने कहा, मैं यूपी में कांग्रेस का प्रचार कर रही हूँ, अभी चुनाव लड़ नहीं रही हूँ, मौका मिलेगा तो इलेक्शन में जरूर खड़ी होंगी। रानी फिल्मों में अपने बोल्ड अंदाज के लिए मशहूर है। वे अपने सोशल मीडिया पर भी ग्लैमरस तस्वीरें साझा करती रहती हैं। ऐसे में जब इमेज को लेकर सवाल किया गया तो इसके जवाब में रानी ने कहा कि नेता बनने के बाद भी मेरे व्यवहार में कोई बदलाव नहीं आने वाला है। मैं गीता से सीता तो नहीं बन जाऊंगी। मैंने सिर्फ एक नई जिम्मेदारी अपने कंधे पर उठाई है और मुझे लगता है कि राजनीति में आने से मेरा ग्लैमर खत्म नहीं होगा। रानी चैटर्जी कहती है कि लोग ये सोचना बंद करें कि मैं खादी की साड़ी पहनकर घूमती नजर आऊंगी और यूथ की आवाज बनूंगी। आप बताएं कौन यंगस्टर ऐसे घूमता है? न मैं जिम छोड़ने वाली हूँ और न ही मेरे अकाउंट से ग्लैमर खत्म होने वाला है। रानी चैटर्जी ने अपने ऑफिशियल इंस्टाग्राम अकाउंट पर प्रियंका गांधी के साथ तस्वीर साझा की थी। इस तस्वीर में रानी चैटर्जी ने अपने हाथ में पिंक कलर का एक बैग भी पकड़ा हुआ है, जिस पर लिखा है, लड़की हूँ लड़ सकती हूँ। गणतंत्र दिवस के मौके पर आयोजित किए गए ध्वजारोहण कार्यक्रम के दौरान मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे की पत्नी रश्मि ठाकरे और बेटे आदित्य ठाकरे पर आचार संहिता भंग करने का आरोप लगाया गया है। एडवोकेट जयश्री पाटिल ने यह आरोप लगाया है। जयश्री पाटिल ने इसके खिलाफ पुलिस स्टेशन में शिकायत भी दर्ज करवाई है। आरोप है कि ध्वजारोहण के समय रश्मि ठाकरे ने तिरंगे को सैल्यूट नहीं किया। इसी प्रकार आदित्य ठाकरे को भी नियमों के विरुद्ध रेड कारपेट पर बुलाया गया। मामले में लोकायुक्त के पास भी शिकायत की गई है।
जयश्री पाटिल ने कहा कि गणतंत्र दिवस के मौके पर ध्वजारोहण के समय रश्मि ठाकरे ने तिरंगे को सैल्यूट नहीं किया था। यह आचार संहिता भंग करने का मामला बनता है। उन्होंने शिकायत में यह भी कहा है कि गणतंत्र दिवस पर रेड कारपेट पर जो भी गणमान्य उपस्थित होते हैं, उन्हें बिना किसी को पूछे भी तिरंगे का अभिवादन करना होता है। लेकिन मुख्यमंत्री की पत्नी ने तिरंगे को सलामी नहीं दी। क्या उन्हें संविधान मान्य नहीं है? रश्मि ठाकरे के इस कृत्य की वजह से देशवासियों की भावनाओं को ठेस पहुंची है, लिहाजा उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई की जानी चाहिए। बीड जिले से एक हैरान कर देने वाली घटना सामने आई है, जहां विधायक महोदय एक आंदोलनकारी महिला को नीचे उतारने के लिए खुद पेड़ पर सीढ़ी लगाकर चढ़ गए। इस विधायक का नाम संदीप क्षीरसागर है। दरअसल बीड के नगर अध्यक्ष भारत भूषण पर परिषद के वर्कर्स का वेतन रोकने का आरोप लगा था। वेतन रुकने से परेशान कामगारों के सामने परिवार चलाने की समस्या खड़ी हो गई थी, जिसके बाद कामगारों ने आंदोलन शुरू किया था। इस दौरान बीड़ में नगर परिषद की दो महिला सफाई कर्मचारी सीधे पेड़ पर चढ़ गई ताकि लोगों का ध्यान उनकी मांगों पर जा सके और उन्हें उनका वेतन मिल सके। कई लोगों ने उसे मनाने की कोशिश की, लेकिन महिला किसी की बात सुनने को तैयार नहीं थी। इत्तेफाक से यहाँ पर बीड़ जिले के संरक्षक मंत्री धनंजय मुंडे भी पहुंचे। महिला को पेड़ पर चढ़ा हुआ देखकर वह काफी परेशान भी हुए। आखिरकार खुद विधायक ने महिला को मनाने का फैसला किया और वह सीढ़ी लगाकर पेड़ पर चढ़ गए। काफी मान मनोबल के बाद महिला नीचे उतरने को तैयार हुई। विधायक से आश्वासन पाकर महिला ने अपना आंदोलन भी खत्म कर दिया। विधायक ने कहा कि जब तक वह अपनी पूरी बात नहीं रखेगी, कैसे समझ में आएगा, पेड़ पर फाइल तो नहीं आएंगी।
जिस दिल्ली में गणतंत्र दिवस पर देश के जवानों ने अतुलनीय शौर्य का परिचय दिया, उसी दिल्ली के शाहदरा में निजी रंजिश को लेकर एक 20 साल की महिला के साथ गैंगरेप और बाद में बाल काट कर उसे सड़कों पर घुमाने का बेहद ही शर्मनाक मामला सामने आया है। तो रेलवे भर्ती बोर्ड की ओर से गैर तकनीकी श्रेणियों आरआरबी एनटीपीसी के लिए परीक्षाओं में कथित विसंगतियों के विरोध में उत्तर प्रदेश से लेकर बिहार के कई जिलों में प्रदर्शन का दौर जारी है। इसी बीच पश्चिम बंगाल के पूर्व मुख्यमंत्री बुद्धदेव भट्टाचार्य ने पद्म पुरस्कार के लिए सम्मानित शख्सियतों की चयन प्रक्रिया को लेकर विवाद खड़ा कर दिया है। तो उधर पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी ने 26 जनवरी के मौके पर ही एक अमेरिकी संस्था के वर्चुअल कार्यक्रम में आरोप लगाया कि देश में असहिष्णुता बढ़ रही है। इसके अलावा चर्चा में अखिलेश यादव भी है, जिन्होंने इस बार प्रचार में यादव कुनबे को लगभग दरकिनार कर दिया है। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ। दिल्ली के शाहदरा में निजी रंजिश को लेकर एक 20 साल की महिला के साथ गैंगरेप और बाद में बाल काटकर उसे सड़कों पर घुमाने का बेहद शर्मनाक मामला सामने आया है। घटना शाहदरा के विवेक विहार थाने का है। इससे जुड़ा जो वीडियो सामने आया है उसमें भीड़ एक महिला के बाल काट उसके मुंह पर कालिख पोतने के बाद जूतों की माला पहनाकर उसे सड़क पर घुमाती दिख रही है। भीड़ में ज्यादातर महिलाएं शामिल हैं। पीड़ित के साथ गैंगरेप भी किया गया है।
दिल्ली पुलिस के मुताबिक निजी दुश्मनी की वजह से आरोपियों ने इस जघन्य अपराध को अंजाम दिया है। दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष स्वाति मालीवाल ने इस मामले को गंभीरता से लेते हुए दिल्ली पुलिस को नोटिस जारी किया है। उन्होंने ट्वीट किया, कस्तूरबा नगर में 20 साल की लड़की का अवैध शराब बेचने वालों द्वारा गैंगरेप किया गया। उसे गंजा कर चप्पल की माला पहना पूरे इलाके में मुंह काला करके घुमाया। मैं दिल्ली पुलिस को नोटिस जारी कर रही हूँ, सब अपराधी आदमी औरतों को अरेस्ट किया जाए और लड़की और उसके परिवार को सुरक्षा दी जाए। पुलिस ने इस मामले में अब तक चार आरोपियों को गिरफ्तार किया है। सीएम अरविंद केजरीवाल ने केंद्रीय गृह मंत्रालय और एलजी से सख्त एक्शन की मांग की है। रेलवे भर्ती बोर्ड की ओर से गैर तकनीकी श्रेणियों आरआरबी एनटीपीसी के लिए परीक्षाओं में कथित विसंगतियों के विरोध में उत्तर प्रदेश से लेकर बिहार के कई जिलों में प्रदर्शन का दौर जारी है। गया जिले में एक ट्रेन में आग लगा दी गई और कुछ अन्य स्टेशनों पर भी प्रदर्शन किए गए। भीड़ ने गया जंक्शन पर धावा बोल दिया, नारेबाजी की और भभुआ पटना इंटरसिटी एक्सप्रेस में आग लगा दी। चौथे दिन कहीं प्रदर्शन उग्र न हो, इसे देखते हुए सुरक्षा के चाक चौबंद प्रबंध किए गए हैं। इस मामले में बुधवार देर शाम पटना के पत्रकार नगर थाने में कोचिंग संचालक और यूट्यूबर फैजल खान उर्फ खान सर समेत कुछ कोचिंग संचालकों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है। मूल रूप से उत्तर प्रदेश के देवरिया के रहने वाले फैजल खान पटना में जीएस की कोचिंग सेंटर चलाते हैं। हालांकि वह यूट्यूब पर क्लास लेने के चलते ही वह सुर्खियों में रहते हैं। गवई ठेठ अंदाज में रोचक तरीके से क्लास लेने के चलते सोशल मीडिया पर खान सर की काफी फैन फॉलोइंग है। खान सर देवरिया जिले के भाटपार रानी कस्बे के रहने वाले हैं। एनडीए में सिलेक्शन नहीं होने पर खान सर ने कोचिंग में क्लास लेना शुरू कर दिया। क्लास लेने के अनोखे अंदाज के चलते कम ही समय में इनकी प्रसिद्धि काफी हो गई। पश्चिम बंगाल के पूर्व मुख्यमंत्री बुद्धदेव भट्टाचार्य ने पद्म पुरस्कार के लिए सम्मानित शख्सियतों की चयन प्रक्रिया को लेकर विवाद खड़ा कर दिया है। उन्होंने यह कहते हुए पद्म सम्मान लेने से इनकार कर दिया कि इसके लिए उनका चयन करने से पहले उन्हें इसकी सूचना नहीं दी गई। पद्म अवार्ड को लेकर एक और शख्स विशेष चर्चा में है, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता गुलाम नबी आजाद। अवार्ड की घोषणा होते ही आजाद अपनों के ही निशाने पर आ गए। कांग्रेस के एक अन्य वरिष्ठ नेता जयराम रमेश ने उनकी यह कहकर तीखी आलोचना की कि उन्होंने बुद्धदेव भट्टाचार्य जैसे साहस नहीं दिखाया। बहरहाल पहले बुद्धदेव भट्टाचार्य की केंद्रीय गृह मंत्रालय के अधिकारियों का कहना है कि जिन्हें भी पद्म पुरस्कार के लिए चयनित किया जाता है उनसे औपचारिक सहमति मांगना अनिवार्य नहीं है। हालांकि आमतौर पर किसी के नाम की घोषणा करने से पहले अनौपचारिक तौर पर उस व्यक्ति का मन टटोल लिया जाता है। अधिकारियों का दावा है कि केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला ने मंगलवार को बुद्धदेव भट्टाचार्य को फोन किया था। उनकी पत्नी ने फोन उठाया तो उन्हें बता दिया गया था कि केंद्र सरकार ने भट्टाचार्य का नाम पद्म पुरस्कार के लिए चयनित किया है।
पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी ने 26 जनवरी के मौके पर एक अमेरिकी संस्था के वर्चुअल कार्यक्रम में विवादित बातें कही। उन्होंने आरोप लगाया कि देश में असहिष्णुता बढ़ रही है। इस कार्यक्रम में अभिनेत्री स्वरा भास्कर भी शामिल हुई थी। अंसारी ने इस संस्था के मंच से केंद्र की मोदी सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि भारत में नागरिक राष्ट्रवाद को सांस्कृतिक राष्ट्रवाद से बदलने की कोशिशें हो रही है। धार्मिक बहुमत को राजनीतिक एकाधिकार के रूप में पेश करके धर्म के आधार पर असहिष्णुता को बढ़ावा दिया जा रहा है। हामिद अंसारी के साथ इस कार्यक्रम में अमेरिका के चार सांसद मौजूद थे। उनके अलावा अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता आयोग के प्रमुख ने भी कार्यक्रम में शिरकत की। कार्यक्रम का विषय था भारत के बहुलतावादी संविधान का संरक्षण। वॉशिंगटन में हुए इस वर्चुअल कार्यक्रम की आयोजक संस्था पर पाक खुफिया एजेंसी से जुड़े होने का आरोप है। यह कार्यक्रम सत्रह अमेरिकी संगठनों के एक समूह ने रखा था। आयोजक संस्थाओं में से एक इंडियन अमेरिकन मुस्लिम काउंसिल भी है। इसे त्रिपुरा सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में दायर हलफनामे में हाल ही में राज्य में हुए दंगों के लिए जिम्मेदार ठहराया है। समाजवादी पार्टी की स्थापना से लेकर जनवरी 2017 तक पार्टी मुलायम सिंह यादव की थी। उन्होंने इसे बनाया और अपने परिवार और पारिवारिक संबंधों को समाजवादी पार्टी का मूल बनाया। मुलायम सिंह यादव ने 2017 में विधानसभा चुनाव से पहले अखिलेश यादव के विद्रोह के सामने हार मान ली। इसके बाद समाजवादी पार्टी औपचारिक रूप से एक वंशवादी पार्टी बन गई। हालांकि 2022 के उत्तर प्रदेश के चुनाव में समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव अपने आगामी सियासी सफर के लिए वंशवाद को खारिज करने की कोशिश कर रहे हैं। अखिलेश यादव जिस तरह से प्रचार कर रहे हैं और जिस तरह से वह परिवार को तस्वीर से दूर रख रहे हैं, यह उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी के लिए अद्वितीय है। अखिलेश यादव के चुनाव प्रचार में मुलायम सिंह यादव खराब स्वास्थ्य के चलते नदारद है। हालांकि यादव परिवार का कोई अन्य सदस्य भी चुनाव प्रचार के दौरान नहीं दिखता है। अखिलेश यादव की पत्नी डिम्पल यादव, चाचा रामगोपाल यादव और शिवपाल यादव, चचेरे भाई धर्मेंद्र यादव और अक्षय यादव और उनके दिवंगत चाचा रतन सिंह यादव के पोते तेज प्रताप सिंह यादव जैसे नेता फिलहाल सीन से गायब है। वे पिछले चुनाव के चुनाव प्रचार के दौरान अखिलेश यादव और मुलायम सिंह यादव के साथ मंच साझा करते थे। अमेरिका का मानना है कि रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन फरवरी के मध्य तक यूक्रेन पर हमला कर सकते हैं। इससे अंदेशे को लेकर तनाव बना हुआ है। वहीं आम अमेरिकी नागरिक तीसरी डोज लगवाने में दिलचस्पी नहीं ले रहे हैं। हालांकि वहां ओमिक्रॉन जैसे बहुत तेजी से फैलने वाले वेरिएंट के संक्रमण की आशंका तेज हो गई है। इसी बीच पद्मश्री सम्मानित प्रसिद्ध कथकली नृत्यांगना मिलिना स्वालनी का निधन हो गया है। मिलिना साल्वनी इटली में पैदा हुई थी और फ्रांस की नागरिक थी। उधर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहले भारत मध्य एशिया शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेंगे। वर्चुअल माध्यम से हो रहे इस शिखर सम्मेलन के दौरान इसमें शामिल होने वाले नेता क्षेत्रीय सुरक्षा स्थिति के साथ संबंधों को नई ऊंचाइयों पर ले जाने के कदमों पर विचार विमर्श करेंगे। इसके अलावा चर्चा में फिर उत्तर कोरिया बना हुआ है।
इस साल उसने छठा मिसाइल परीक्षण किया है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
यूक्रेन को लेकर रूस और अमेरिका के बीच तनाव बढ़ता जा रहा है। इस बीच एक टॉप अमेरिकी डिप्लोमेट ने कहा है कि अमेरिका का मानना है कि रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन फरवरी के मध्य तक यूक्रेन पर हमला कर सकते हैं। अमेरिका के उप विदेश मंत्री वेंडी शर्मन ने कहा है कि मुझे नहीं पता पुतिन ने अंतिम फैसला लिया है या नहीं, लेकिन हम निश्चित तौर पर हर संकेत देख रहे हैं कि वह फरवरी मध्य से पहले सैन्य बल का इस्तेमाल करने जा रहे हैं। बता दें कि शर्मन ने हाल ही में वियना में अपने रूसी समकक्ष से मुलाकात की थी और मॉस्को को रूस पर हमला करने के खिलाफ चेतावनी दी थी। शर्मन ने कहा है कि पुतिन की योजना से बीजिंग विंटर ओलंपिक्स प्रभावित हो सकते हैं। आपको बता दें, चार फरवरी से ओलंपिक की शुरुआत हो रही है। ऐसे में पुतिन अगर इस वक्त हमला करते हैं तो शायद राष्ट्रपति शी जिनपिंग खुश नहीं होंगे। उन्होंने बताया कि हम कूटनीतिक के जरिए मसले को सुलझाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हम सबसे बुरे हालात के लिए भी खुद को तैयार कर रहे हैं। रूस ने यूक्रेन बॉर्डर पर एक लाख से अधिक सैनिक तैनात कर दिए हैं। रूस ने यूक्रेन में रूस समर्थक यूक्रेनी अलगाववादियों को जमकर सपोर्ट किया है। 2014 से लेकर अब तक 14,000 से अधिक लोगों की मौत हो चुकी है। मारे गए लोगों में 3,000 से अधिक आम नागरिक थे। अमेरिका ने रूस को चेतावनी देते हुए कहा है कि अगर रूस यूक्रेन पर हमला करता है तो हम रूस पर ऐसे प्रतिबंध लगाएंगे जो उसने कभी नहीं देखे होंगे। ओमिक्रॉन जैसे बहुत तेजी से फैलने वाले वेरिएंट से लड़ने के लिए अमेरिकी सरकार ने बूस्टर डोज लगाना शुरू कर दिया, मगर आम अमेरिकी तीसरी डोज लगवाने में दिलचस्पी नहीं ले रहे हैं। यहाँ टीकाकरण केंद्रों पर उतनी भीड़ नहीं है जितनी होने की सरकार को उम्मीद थी। केंद्रीय स्वास्थ्य एजेंसी की हालिया आंकड़े के मुताबिक अब तक मात्र 40 फीसदी लोगों ने ही तीसरी डोज ली है। वैज्ञानिकों का कहना है कि अमेरिकी अब टीकाकरण की प्रक्रिया को लेकर उबने लगे हैं और यह व्यवहार आने वाले समय में चिंता का सबब बन सकता है। अमेरिका की स्वास्थ्य एजेंसी रोग नियंत्रण और रोकथाम केंद्र के मुताबिक दिसंबर की शुरुआत में हर दिन देश में 10 लाख बूस्टर डोज लगाई जा रही थी, जो कि अब घटकर चार लाख नब्बे हजार डोज प्रतिदिन रह गई है। अमेरिका में 18 साल से अधिक उम्र के सभी लोग बूस्टर डोज लगवा सकते हैं। बूस्टर डोज की अहमियत के बारे में हुई एक ताज़ा रायशुमारी से पता लगा कि आम अमेरिकी टीके की शुरुआत दो डोज को ज़्यादा अहम मान रहे हैं और उनकी नज़र में बूस्टर की फिलहाल इतनी ज़्यादा अहमियत नहीं है। यह रायशुमारी अमेरिका की समाचार एजेंसी एसोसिएट प्रेस और NORC centre for public affairs research ने मिलकर की है। पोल से पता लगा कि उनसठ फीसदी अमेरिकी टीके की शुरुआती दो डोज को अहम मानते हैं, मगर बूस्टर को अहम मानने वालों की तादाद सिर्फ सैंतालीस फीसदी है।
पद्मश्री सम्मानित प्रसिद्ध कथकली नृत्यांगना मेलिना साल्विनी का निधन हो गया है। मेलिना साल्विनी ने 26 जनवरी को इस दुनिया को अलविदा कह दिया। वह इटली में पैदा हुई थी और फ्रांस की नागरिक थी। अभिनय कला के क्षेत्र में उनके महती योगदान के सम्मान के रूप में भारत सरकार ने उन्हें 2019 में पद्मश्री सम्मान दिया था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रसिद्ध कथकली नृत्यांगना मेलिना साल्विनी के निधन पर गहरा दुख जताया है। प्रधानमंत्री मोदी ने नृत्य की इस विधा को फ्रांस में लोकप्रिय बनाने के मेलिना के प्रयासों को याद किया और ट्वीट किया कि मेलिना साल्विनी को भारतीय संस्कृति के प्रति उनके लगाव के लिए याद किया जाएगा। उन्होंने पूरे फ्रांस में कथकली को और अधिक लोकप्रिय बनाने के लिए कई प्रयास किए। उनके निधन से मुझे गहरा दुख हुआ है। मेरी संवेदनाएं उनके परिवार और शुभचिंतकों के साथ है। ईश्वर उनकी आत्मा को शांति दे। मेलिना के निधन पर प्रधानमंत्री मोदी के साथ ही साथ उपराष्ट्रपति ने भी शोक जाहिर किया है। इसके साथ ही कई और नेताओं और नेशनल इंटरनेशनल एजेंसीज की ओर से भी श्रद्धांजलि दी गई है। साल्विनी को उन्नीस सौ बासठ में केरल कला मंडम में दो वर्ष एक की छात्रवृत्ति मिली थी। उन्होंने एक साथी कलाकार के साथ मिलकर 1975 में शास्त्रीय नृत्य सिखाने के लिए पेरिस में मंडप सेंटर स्थापित किया। उन्हें यूनेस्को से भी मदद मिली थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहले भारतीय मध्य एशिया शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेंगे। वर्चुअल माध्यम से हो रहे इस शिखर सम्मेलन के दौरान इसमें शामिल होने वाले नेता क्षेत्रीय सुरक्षा स्थिति के साथ संबंधों को नई ऊंचाइयों पर ले जाने के कदमों पर विचार विमर्श करेंगे और इसे लेकर अपने विचार साझा करेंगे। इस शिखर सम्मेलन में पांच देशों के राष्ट्रपति हिस्सा लेंगे। इनमें कजाकिस्तान के राष्ट्रपति कासिम जोमार्ट टोकायेव, उज्बेकिस्तान के राष्ट्रपति शौकत मिर्जियायोव, तजाकिस्तान के राष्ट्रपति इमोमली रहमान, तुर्कमेनिस्तान के राष्ट्रपति गुरबांगुली burdi मोहम्मद और किर्गिज गणराज्य के राष्ट्रपति सादिर जापारोव के नाम शामिल है। यह भारत और मध्य एशियाई देशों के बीच नेताओं के स्तर पर अपनी तरह का पहला आयोजन है। मंत्रालय ने कहा कि यह शिखर सम्मेलन भारत और मध्य एशियाई देशों के नेताओं की ओर से व्यापक और स्थायी भारत मध्य एशिया साझेदारी के महत्व का प्रतीक है। प्रधानमंत्री मोदी ने साल 2015 में सभी मध्य एशियाई देशों का दौरा किया था। इस सम्मेलन के दौरान उम्मीद है कि नेता भारत और मध्य एशियाई देशों के बीच संबंधों को नई ऊंचाइयों के लिए आवश्यक कदमों पर चर्चा करेंगे। इसके अलावा वह क्षेत्रीय और अंतर्राष्ट्रीय हित के मुद्दों पर भी विचार विमर्श करेंगे। इस दौरान अफगानिस्तान में स्थिति को लेकर भी बातचीत हो सकती है। उत्तर कोरिया ने एक बार फिर जापान सागर में मिसाइल परीक्षण किया है। उत्तर कोरिया द्वारा इस साल किया गया यह छठा मिसाइल परीक्षण है।
इससे पहले उत्तर कोरिया ने इस साल का सबसे पहला परीक्षण 6 जनवरी को किया था और इसके बाद 11 जनवरी को भी एक बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया था। वहीं 17 जनवरी को आखिरी बार बैलिस्टिक मिसाइलों का परीक्षण किया गया था। अमेरिका ने उत्तर कोरिया पर प्रतिबंध लगाने के लिए संयुक्त राष्ट्र में गुहार लगाई थी, लेकिन चीन और रूस ने उसके प्रयासों को रोक दिया था। वहीं मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो दक्षिण कोरिया और अमेरिका के खुफिया अधिकारी इन प्रक्षेपणों का विश्लेषण कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने विस्तार से जानकारी उपलब्ध नहीं कराई। उत्तर कोरिया ने छह दिन पहले भी मिसाइल परीक्षण किया था। पाँच जनवरी को जब इसने मिसाइल परीक्षण किया था तो इसे हाइपरसोनिक मिसाइल परीक्षण बताया था, लेकिन दक्षिण कोरिया ने इस बात को मानने से इनकार कर दिया था। लेकिन अब दक्षिण कोरियाई सेना ने पुष्टि कर दी है कि उत्तर कोरिया हाइपरसोनिक मिसाइल दागने में सक्षम हो गया है। अमेरिका ने पिछले हफ्ते मिसाइल प्रक्षेपण पर एक तरफा प्रतिबंध लगाए थे। इसके तहत छह उत्तर कोरियाई, एक रूसी और एक रूसी फर्म को रूस और चीन से परीक्षण कार्यक्रमों के लिए सामान खरीदने का आरोप लगाते हुए ब्लैकलिस्ट कर दिया था।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।